आपदाम अपहरतारम दातारम शर्वशंपदाम लोकाविरामं स्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यां प्यारे मित्रों जैश्याराम जैमातारी मित्रों आज आपसे चर्चा करते हैं कि जन्वरी 2021 में एकादसी का जो पावन पर्व है ये क्रश्णपक्ष और सुखलपक्ष में किस-किस दिन है इस विसे के चर्चा करेंगे तो सनिवार 9 जन्वरी 2021 में शफला एकादसी का पावन पर्व है महूर्त है शफला एकादसी का जो पारण महूर्त है ये है साथ बच करके पंद्रा मिनट से लेकरके नो बच करके बीच मिनट तक दस जन्वरी को और अवत ही है इसकी दो घंटे पाँच मिनट इस दिन पाराण करना है नो जन्वरी को ब्रत रखा जाएगा दस जन्वरी को पाराण किया जाएगा इसी तरह से पॉश मास के जो आपका 24 जन्मरी आएगा तो 24 जन्मरी में रविवार के दिन पॉश पुत्रदा एकादशी व्रत है जो शुक्लपक्ष में आएगा तो इसका मूर्त है पॉश पुत्रदा एकादशी का पारायन का मूर्त है साथ बच करके 12 मिनट से उप्रारम होगा और नो बच करके 21 मिनट तक रहेगा 25 जन्मरी को पारायन करना है एकदसी तित्थी जो है वो 24 जनवरी को है पाराण का जो शमय है वो आपका 25 जनवरी को इसकी अवदी जो है वो 2 घंटे 8 मिनट तक रहेगी तो हमने आपको बताया जनवरी के महिने में पढ़ने वाली एकदसी के मूर्थ और पाराण के विशय में अधिग्यानकारी के लिए कि आप हमसे संपर्ग करते रहेगा किसी भी तरह का पूया पाठ यग्जी अनुस्ठान रामकथा भागवत कथा ग्रह प्रवेश और पहुते जीवन में जो भी वास्तु शम्मंदी यानकारियां हैं वो भी आप लेते रहेगा हम आपकी सेवा में तत्पर हैं और भगवान आपके जीवन में करपा करते रहें इन्हें मंगल कामनाओं के साथ पुना मिलूंगा एक नए वीडियो में सब तक के लिए दीजे इजाज़त जैमाता दी जैमाता